हेलो एवरीवन, यह है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं staad pro verification example series. और आज का एग्जाम्पल नंबर 11 है आपका temperature load in different materials. तो यहाँ पे एक आपका देखिए एक स्ट्रक्चर दिया हुआ है जिसमें थ्री बार्स हैं, दो कॉपर के, एक स्टील का, उस पर एक लोड लग रहा है और टेम्परेचर स्ट्रेस की वजह से इन दोनों मेंबर्स में, डिफरेंट मटेरियल के मेंबर्स में क्या क्या स्ट्रेस डेवलप हो रही है, हम वो हम इस प्रॉब्लम में चेक करेंगे। और यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ भी गिवन है इस मटेरियल की कि क्या क्या प्रॉपर्टीज़ है, जैसे कि इलास्टिक मॉडुलस, थर्मल कोफिशिएंट और क्रॉस सेक्शन, लेंथ, ये सब इसमें गिवन है इस प्रॉब्लम में। और यहाँ पे देखिए नीचे एक हॉरिजॉन्टल बार भी है जिसपे 400 पाउंड पर इंचीज़ का एक यूडीएल लगा हुआ है, वो हम लगाएंगे। और ये टीमोशेंको स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल बहुत अच्छी बुक है, वहाँ से एग्जांपल लिया हुआ है, पेज नंबर भी गिवन है। जितने भी एग्जांपल हैं ये लगभग इसी बुक से लिए गए हैं, आप पेज नंबर ज़रूर देखें, बहुत अच्छी बुक है इस बुक के लिए। अब चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। इसकी मॉडलिंग जो होगी आपकी इस तरह से नहीं होगी जिस तरह से आपको यहाँ पे एक फिगर दिखाई दे रहा है, थोड़ी मॉडलिंग डिफरेंट होगी। staad pro में थोड़ा अलग दिखेगा ये, जैसे इस तरह से staad pro में दिखेगा। तीन हम बीम बनाएंगे वर्टिकल और एक नीचे हॉरिजॉन्टल बीम होगा और ऊपर यहाँ पे होगी इसके फिक्स सपोर्ट तीनों मेंबर्स के ऊपर इस तरह। इस, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यूनिट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ इंचीज़ और पाउंड, और हर बार की तरह सबसे पहले मैं बनाता हूँ एक जॉइंट, फिर हम ग्रिड को क्लोज कर देते हैं और फिर इस जॉइंट को हम सिलेक्ट करते हैं और ट्रांसलेट रिपीट टूल को हम चूज़ करते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें देखिए तीन बार हैं वर्टिकल डायरेक्शन में ट्वेंटी इंचीज़ के, वो हमें बनाने हैं। तो मैं एक जॉइंट बनाऊंगा, सबसे पहले उसे ट्रांसलेट करूंगा फाइव इंचज़ के टू स्टेप में हॉरिजॉन्टल, फिर उन तीनों जॉइंट्स को सिलेक्ट करके वर्टिकली अपवर्ड ट्वेंटी इंच में ट्रांसलेट कर दूंगा। तो इस तरह से हमारा स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो मैंने जॉइंट सेलेक्ट किया, translate tool, X direction five inches, two step, link, okay, ये बन गया आपका हॉरिजॉन्टल मेंबर। सेलेक्ट किए जॉइंट कंट्रोल ए से और आप इसको वाई में ट्वेंटी इंचेस लिंक भी करना है, ओके कर दीजिए। ये बन चुका है अब हमारा स्ट्रक्चर की मॉडलिंग। अब हमें लगानी है इस पर सपोर्ट, फिक्स सपोर्ट। तो एक फिक्स सपोर्ट बनाते हैं और ऊपर के तीनों जॉइंट्स पे इसको हम असाइन कर देते हैं।
इसके बाद अब हमें लोड लगाना है, तो हम लोड में गए। सबसे पहले एक लोड केस क्रिएट किया जिसका टाइटल डेड और टाइप भी डेड है, ऐड किया। इसके अंदर ऐड करना है मेंबर लोड, क्योंकि हॉरिजॉन्टल जिस पे लगना है वो मेंबर है। यूडीएल लिया माइनस डाउनवर्ड 400 पाउंड पर इंच, और उसको हमने असाइन कर दिया। तो टू ही लोड लगे हैं इस पर, एक लगा यूडीएल, दूसरा लगा हुआ है आपका टेम्परेचर स्ट्रेस। तो टेम्परेचर कितना चेंज हो रहा है इसका, 10 फ़ारेनहाइट। तो हम चलते हैं, इसको लगाते हैं तीनों मेंबर्स पे। तो हमने डेड लोड के अंदर ही ऐड किया, यहाँ पे एक दिया हुआ है टेम्परेचर लोड। इस टेम्परेचर लोड में जो फर्स्ट सेल है उसमें आपको 10 डालना है, जो इलोंगेशन के लिए हमने उसमें 10 डाला, ऐड किया, क्लोज कर दिया। उसके बाद मैंने हमको इसको असाइन करना है तीनों मेंबर्स पे। एक मैसेज आएगा डन सक्सेसफुली, जैसे ही आप किसी मेंबर पर क्लिक करते हैं इस लोड के लिए। तो लोड हमारे लग चुके हैं। अब जो मेन है इसमें वो है प्रॉपर्टीज़। दो तरह की प्रॉपर्टीज़, एक तो मटेरियल, क्योंकि मटेरियल डिफरेंट है, क्रॉस सेक्शन एरिया तीनों मेंबर्स का। तो स्टील है और कॉपर है और इनका क्रॉस सेक्शन एरिया है। ये सारी प्रॉपर्टीज़ मैंने एक पेपर पे लिख ली है, मुझे याद है, तो हम जल्दी जल्दी इसको करेंगे। तो एक मटेरियल हो गया आपका कि स्टील और कॉपर जो हमें डिफाइन करने हैं, और सेक्शन, उसका क्रॉस सेक्शन कितना है, ये हमें दो चीज़ डिफाइन करनी है। सबसे पहले हम करते हैं सेक्शन को डिफाइन। सेक्शन यहाँ पे गिवन है और मैंने पेपर पे भी लिख लिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेक्शन प्रॉपर्टी डिफाइन करना। तीनों का जो ए एक्स गिवन है वो पॉइंट वन है और हॉरिजॉन्टल मेंबर का ए एक्स जो है वन है और I Z hundred है। चलिए हम डिफाइन करते हैं प्रॉपर्टीज़, डिफाइन जनरल प्रॉपर्टीज़ जो गिवन है हम उसको अप्लाई कर देते हैं। जैसे कि ए एक्स की वैल्यू गिवन है और आपका moment of inertia and Z given है, दोनों प्रॉपर्टी को हम अप्लाई कर देते हैं। अब उसके बाद हम करते हैं मटेरियल, जो सारी प्रॉपर्टी यहाँ पे गिवन है। स्टार्ट करते हैं मटेरियल डिफाइन करना। दो कॉपर हैं और एक स्टील है हमारे पास, दो कॉपर हैं एक स्टील है। तो मटेरियल पे यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे स्टील गिवन है लेकिन हम इसको नहीं लेंगे, हम अलग से क्रिएट करेंगे एक प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टी डिफाइन करने के लिए। और यहाँ पे हमने डाला स्टील।
स्टील की प्रॉपर्टीज़ यहाँ गिवन है। अच्छा, इस वीडियो में मैं ऑडियो रिकॉर्ड करना भूल गया था, माइक मेरा बंद था, मैंने वीडियो बना दी है, अलग से मैं ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो थोड़ी बहुत आगे पीछे हो सकती है। ठीक है, इसमें देखिए मैंने स्टील डिफाइन कर दिया, इसका हमने यंग मॉडुलस, पॉइजन रेशियो और थर्मल कोफिशिएंट जो गिवन है प्रॉब्लम में वो अप्लाई किया और ओके करके हमने ये प्रॉपर्टी डिफाइन कर दी। टाइटल डाला हमने स्टील वन, स्टील इसलिए नहीं डाला क्योंकि स्टील पहले से है। और एक हमने बना ली है कॉपर। कॉपर की properties Young modulus, Poisson ratio, density zero है और थर्मल कोफिशिएंट, ये सभी हमने डाल दिया। जो भी मैं इसमें टाइप कर रहा हूँ ये सब मेरे पेपर पे लिखा हुआ है, ये उस प्रॉब्लम के में गिवन है प्रॉपर्टीज़। अब इनको हमें अप्लाई कर देते हैं। स्टील, अच्छा मैंने यहाँ पर देखिए एक मिस्टेक की है, जिन कॉलम को मैंने स्टील दिया वो कॉपर के थे और बीच वाला स्टील का था, तो रिजल्ट मेरे अपोजिट आ सकते हैं, यानी कि जो स्ट्रेस मेरी स्टील में आनी चाहिए वो कॉपर में आएगी, जो कॉपर में आएगी वो स्टील में आएगी। ठीक है, अब हम इसको एनालाइज करते हैं। देखिए हमेशा एक एरर तो आता है, जो हम मोमेंट ऑफ इनर्शिया देते हैं क्रॉस सेक्शन में एक ही डायरेक्शन में, वो ये कहता है कि सभी डायरेक्शन में किसी न किसी डायरेक्शन में होगी, तो वो ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए हमने गलती की है कि मटेरियल सेलेक्ट है कंक्रीट, तो जितना भी हम इसमें प्रॉपर्टी डाल के चेंज कर रहे हैं तो मटेरियल कंक्रीट ऑटोमेटिक होता जा रहा है। कोई नहीं, इससे कोई दिक्कत नहीं, हम दोबारा से मटेरियल असाइन कर देंगे। असाइन कर दिया, अब एनालाइज कर देंगे। एनालाइज करने के बाद हम पोस्ट प्रोसेसिंग में जाके स्ट्रेसेस चेक कर लेंगे।
पोस्ट प्रोसेसिंग स्ट्रेसेस, स्ट्रेसेस में पोस्ट प्रोसेस के बीम में स्ट्रेस में टेबल को करेंगे और मैक्सिमम देखेंगे यहाँ पे, तो अलग-अलग वैल्यू आ रही हैं, मैच नहीं हो रही है वैल्यू। तो हम प्रॉब्लम में देखते हैं कि कुछ हम भूले तो नहीं है। दरअसल हम प्रॉब्लम में एक चीज़ भूल गए हैं, इन्होंने प्रॉब्लम में जो मेंबर लिए हैं ट्रस मेंबर लिए हैं, तो हमने ट्रस इसको अप्लाई करना होगा, उसके बाद फिर एनालाइज करके रिजल्ट चेक करेंगे तो वो मैच हो जाएंगे। देखिए वेरिफिकेशन प्रॉब्लम करने का ये एडवांटेज है कि आपको पता चल जाता है कि आपने कहाँ गलती की है, ठीक है। वरना अगर हम ये सिंपल एक फ्रेम लेके एनालाइज करते, टेम्परेचर स्ट्रेस लगाते, तो हमें क्या पता था हमारे रिजल्ट सही आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो हमें वेरिफिकेशन से ज़्यादा सीखने को मिलता है। और आपको किसी भी अदर सॉफ्टवेयर के ट्यूटोरियल की नीड हो या फिर आपके किसी प्रोजेक्ट में, पीएचडी थीसिस में कहीं भी आपको हेल्प की ज़रूरत हो तो प्लीज़ कमेंट करें। और कौन-कौन से सॉफ्टवेयर में मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ बता देता हूँ। Staad Pro, ETABS, AutoCAD, Revit, SAP, SAFE, ANSYS, Abaqus. अभी फ़िलहाल स्ट्रक्चर के ही सॉफ्टवेयर हैं, आगे जाके मैं इन्वायरमेंट, सर्वेइंग, इन सब के सॉफ्टवेयर के भी ट्यूटोरियल डालूँगा। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। देखिए मैं वीडियो जब भी डालता हूँ जब मुझे लगता है कि हाँ वीडियोस की डिमांड है और व्यू बढ़ रहे हैं, मेरे सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं, शेयर की जा रही है मेरी वीडियो, तभी मैं मोटिवेट होता हूँ और वीडियो बनाता हूँ। Thank you.